नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं। इस समय की सबसे बड़ी खबर यह है कि मायावती जी तेलंगाना, उत्तर प्रदेश के बाद अब मध्य प्रदेश में भी 29 सीटों पर चुनाव लड़ने जा रही हैं। 29 लोकसभा सीटों के लिए जो लिस्ट है वो मांग ली गई है। दोस्तों, इस बीच देश की राजनीति में बहुत सारे अपडेट आ रहे हैं। खबर यह है कि इंडिया गठबंधन में मायावती जी को शामिल कराया जाएगा। सोनिया गांधी जी मायावती जी को इंडिया गठबंधन में लाने का प्रयास कर रही हैं। दिल्ली से लखनऊ तक इस खबर को लेकर हड़कंप है। इस खबर पर हर कोई डिबेट कर रहा है, हर कोई चर्चा कर रहा है। लेकिन इस बीच ऐसे समय में जब सोनिया जी ये चाहती हैं कि मायावती जी इंडिया गठबंधन में आएं, खबर यह है कि अगर मायावती जी इंडिया गठबंधन में आ गईं तो मायावती जी को इंडिया की तरफ से प्रधानमंत्री का उम्मीदवार घोषित किया जाएगा। ये खबर चल ही रही थी कि अखिलेश यादव का एक बयान इस समय सुर्खियां बन गया है। इस समय में अखिलेश यादव का ऐसा बयान आना, वो बयान क्या है मैं आपको सुनाऊंगा, दिखाऊंगा दोस्तों, बहुत ही ताज़ा वीडियो मैं आपके सामने रखूंगा कि अखिलेश यादव ने आखिर इस तरह का बयान दिया क्यों। मैं खुद हैरान हूं अखिलेश यादव जी के इस बयान से। तो दोस्तों, कहा जा रहा है कि दो तीन दिनों के अंदर देश की राजनीति में एक बहुत बड़ा धमाका होगा। धमाका ऐसा होगा जिससे भारतीय जनता पार्टी की रातों की नींद उड़ जाएगी और भारतीय जनता पार्टी इस धमाके के बाद माना जा रहा है कि दो हज़ार चौबीस के चुनाव में अपना बोरिया बिस्तर बटोर लेगी। कहा जा रहा है कि उत्तर प्रदेश में खास तौर से बीजेपी का जो सुपड़ा है वो साफ हो जाएगा। जो भारतीय जनता पार्टी चार सौ पार का नारा दे रही है, जो भारतीय जनता पार्टी उत्तर प्रदेश की अस्सी की अस्सी सीटें जीतने का दावा कर रही, दम भर रही है, भारतीय जनता पार्टी की इस खबर के बाद नींद उड़ी है। कौन सी खबर? कि इंडिया गठबंधन में मायावती जी आएंगी। इंडिया गठबंधन की तरफ से मायावती जी प्रधानमंत्री का चेहरा होंगी। लेकिन ये खबर चल ही रही थी, इस बीच अखिलेश यादव ने टीवी चैनल पर दिए गए एक इंटरव्यू में ऐसी बात कह दी जिससे पूरा का पूरा इंडिया हैरान रह गया। जी हां दोस्तों, पूरा का पूरा इंडिया हैरान रह गया। मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूं क्योंकि ऐसे समय में अखिलेश यादव को ऐसा बयान नहीं देना चाहिए। बिना देर किए मैं चाहता हूं आप अखिलेश यादव का टीवी के इंटरव्यू में दिया गया ये ताजा बयान सुनिए।
मायावती जी का भी अभी तक कोई उनकी भी कैंडिडेट्स अभी तक अनाउंस नहीं हुए हैं। तो मतलब रास्ता तो हम माने ना कि वो खुला हुआ है अभी भी।
देखिए, मैं कोई ऐसी बात नहीं कहना चाहता हूँ जिससे किसी दल में नाराजगी हो, लेकिन सुनने में आता है कि प्रत्याशी वही होते हैं जिससे बीजेपी को लाभ मिले।
दोस्तों, अखिलेश यादव ने एक बार फिर से बहुजन समाज पार्टी को ऐसा कहकर नाराज कर दिया। जी हां दोस्तों, अखिलेश यादव ने एक बार फिर से बीएसपी को भारतीय जनता पार्टी की बी टीम कह दिया। साफ तौर पर आपने सुना, अखिलेश यादव इस वीडियो में ये कह रहे हैं कि मायावती जी अपने ऐसे उम्मीदवारों को चुनाव में उतारती हैं जिससे भारतीय जनता पार्टी को फायदा हो। दोस्तों, अखिलेश यादव के इस बात में सच्चाई नहीं है, क्योंकि 2019 के लोकसभा चुनाव में बहुजन समाज पार्टी ने 38 सीटों पर चुनाव लड़ा था, 10 सीटों पर जीत हासिल की थी और बहुजन समाज पार्टी के 27 उम्मीदवार दूसरे स्थान पर थे। यानी बीजेपी के उम्मीदवारों को बहुजन समाज पार्टी के उम्मीदवारों ने 2019 के लोकसभा चुनाव में कड़ी टक्कर दी थी। तो बड़ा सवाल, अखिलेश यादव आखिर ऐसा बयान क्यों दे रहे हैं कि मायावती जी बीजेपी को लाभ पहुंचा रही हैं, मायावती जी बीजेपी की बी टीम है। दोस्तों याद करिए, ये वही अखिलेश यादव हैं जिन्होंने बहुत पहले एक संकल्प लिया था, खुद से संकल्प लिया था, यहां तक कि अपने नेताओं के लिए अखिलेश यादव जी ने एक गाइडलाइन भी जारी की थी कि खबरदार कोई मायावती जी के बारे में ऐसी वैसी कोई टिप्पणी करेगा तो। लेकिन अब टीवी चैनल पर आकर अखिलेश यादव ने अपनी वो संकल्प तोड़ दी है, अपनी वो कसम भी तोड़ दी है, क्योंकि एक बार फिर से अखिलेश यादव ने वही बोल दिया जिससे पूरा इंडिया हैरान है।
राजनीति में आगे बढ़ते रहना चाहिए।
Exactly exactly.
जब वो उनका नंबर आएगा अलायंस करने का, तब सोचा जाएगा।
कहीं ना कहीं मायावती जी भी इस बयान के बाद जाहिर तौर पर हैरान हो रही होंगी, सोनिया गांधी जी भी हैरान हो रही होंगी, क्योंकि सोनिया गांधी खबर है कि मायावती जी को लेकर पॉजिटिव लग रही हैं। सोनिया गांधी जी इस समय कोशिश कर रही हैं, ऐसी खबरें भी आ रही हैं। और तमाम कांग्रेसी नेता ये चाहते हैं कि अगर मायावती जी इंडिया गठबंधन का हिस्सा हो जाएं तो फिर भारतीय जनता पार्टी का सपना जो है वो चकनाचूर हो जाएगा। तो दोस्तों, बड़ा सवाल यह है कि अखिलेश यादव आखिर ऐसा बयान क्यों दे रहे हैं? अखिलेश यादव को ऐसा बयान क्या देना चाहिए? आखिर ऐसे समय में जब इंडिया गठबंधन को और मजबूत करना चाहिए, पॉजिटिव बयानबाजी होनी चाहिए जिससे इंडिया गठबंधन के साथियों में जुड़ाव हो, तो फिर आखिर ऐसे बयान देकर वो क्यों किसी पार्टी का दिल तोड़ रहे हैं? याद करिए, ये वही अखिलेश यादव हैं जो दिल्ली में जाकर कांग्रेस पार्टी को चेतावनी देकर आए थे, कह रहे थे कि इंडिया गठबंधन यानी कांग्रेस पार्टी ये बताए कहीं वो मायावती जी से कोई बातचीत तो नहीं कर रही है। अगर बातचीत कर रही है तो हमें बताए, हम अपने रास्ते अलग कर लेंगे। अब ऐसे समय में जब फिर से इंडिया गठबंधन में मायावती जी के लाने की कोशिश परवान चढ़ चुकी है, बिल्कुल बस ऐलान ही होना बाकी है, ऐसे समय में अखिलेश यादव का ये बयान कहीं ना कहीं बीएसपी को और कांग्रेस पार्टी को हतोत्साहित करेगा जाहिर तौर पर, क्योंकि इंडिया गठबंधन का उद्देश्य क्या है? इंडिया गठबंधन का उद्देश्य है भारतीय जनता पार्टी को सत्ता से उखाड़ फेंकना, मोदी के सपने को चकनाचूर कर देना। यही तो इंडिया गठबंधन का उद्देश्य था कि भाई एक ऐसा मजबूत गठबंधन बनाया जाए जिससे भारतीय जनता पार्टी को हराया जाए। अब ये इंडिया गठबंधन जो है कितना मजबूत है? क्या इंडिया गठबंधन का कोई वजूद है अभी? दोस्तों अभी देखा जाए तो इंडिया गठबंधन में उतनी मजबूती नहीं आई है। जब तक मायावती जी इसमें नहीं शामिल होंगी, इंडिया गठबंधन का वो सपना कि वो मोदी को हरा देगा तो ऐसा नामुमकिन है। आपको मायावती जी का जो तड़का है इंडिया गठबंधन में, बसपा का जो तड़का है वो लगाना ही पड़ेगा। बिना बसपा के एंट्री के इंडिया गठबंधन में वो मजबूती नहीं आ पाएगी। ऐसे समय में जब इंडिया गठबंधन काफी मजबूती की तरफ बढ़ रहा था, इस समय अखिलेश यादव ने ये बयान क्यों दिया, ये तो अपने आप में दोस्तों बहुत बड़ा सवाल है। क्या अखिलेश यादव नहीं चाहते कि मोदी सत्ता से बाहर हों? क्या अखिलेश यादव नहीं चाहते कि इंडिया गठबंधन एनडीए को हरा दे? क्या अखिलेश यादव सिर्फ नाम मात्र के लिए इंडिया गठबंधन का हिस्सा है? क्या अखिलेश यादव का उद्देश्य यह नहीं है कि बीजेपी को सत्ता से उखाड़ फेंका जाए? दोस्तों इंडिया गठबंधन में जो लोग हैं सिर्फ कहने के लिए नहीं होने चाहिए कि आप कहने के लिए इंडिया गठबंधन के साथी हो जाएं, ऐसा नहीं होना चाहिए। इंडिया गठबंधन में आप आए हैं तो आपको अपना पार्टी हित छोड़ना पड़ेगा, व्यक्तिगत हित छोड़ना पड़ेगा, जो उद्देश्य जिस अलायंस का है उसी हिसाब से छोड़ना पड़ेगा। अब अखिलेश यादव जी का एक और राग है इंडिया गठबंधन में, वो हैं फिर भी एक अलग राग है उनका, उनका राग है पीडीए राग, पिछड़ा दलित अल्पसंख्यक अलायंस की बात करते हैं। अखिलेश यादव मायावती जी पर ऐसी टिप्पणी भी कर रहे हैं कि मायावती जी भारतीय जनता पार्टी की बी टीम है और वो पीडीए का भी नारा दे रहे हैं। तो बड़ा सवाल, क्या दलित समाज अखिलेश यादव के इस बयान से नाराज नहीं होगा? अखिलेश यादव अगर बहुजन समाज पार्टी को भारतीय जनता पार्टी की बी टीम कह देंगे तो क्या इससे भारतीय जनता पार्टी को लाभ नहीं होगा? दोस्तों बड़ा सवाल, भारतीय जनता पार्टी की बी टीम है कौन? कौन है बी टीम? अब देखिए ओपी राजभर ने इस बीच क्या बयान दिया। अखिलेश यादव को लेकर ओपी राजभर ने एक तगड़ा बयान दिया है, बहुत बड़ा बयान। दोस्तों कहा है ओपी राजभर ने कि अखिलेश यादव भारतीय जनता पार्टी को जिताना चाहते हैं। और राजभर साहब का एक बयान भी इस समय काफी वायरल है जिसमें वो कह रहे हैं, दोस्तों कहा जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी ने अपना आठवां उम्मीदवार उतारने से पहले अखिलेश यादव से मुलाकात की थी।
दोस्तों, ओपी राजभर यहां पर यह दावा कर रहे हैं कि अमित शाह से अखिलेश यादव की मुलाकात के बाद यूपी में बीजेपी ने राज्यसभा चुनाव में अपना आठवां उम्मीदवार उतारा था। तो ओपी राजभर यहां पर एक बड़ा दावा कर रहे हैं कि मायावती जी बीजेपी की बी टीम नहीं है, अखिलेश यादव बीजेपी को हराना नहीं, बीजेपी को जिताना चाहते हैं, क्योंकि राज्यसभा के चुनाव में अखिलेश यादव ने बीजेपी के आठवें उम्मीदवार को जिता दिया, बल्कि समाजवादी पार्टी का जो तीसरा उम्मीदवार था राज्यसभा चुनाव में हार गया। तो ओपी राजभर यहां पर एक बड़ा दावा कर रहे हैं कि पर्दे के पीछे अलग खेल खेल रहे हैं अखिलेश यादव। अखिलेश यादव बीजेपी को जिताने की कोशिश कर रहे हैं और इसीलिए वो मायावती जी को इंडिया गठबंधन में नहीं देखना चाहते हैं, क्योंकि अगर इंडिया गठबंधन में मायावती जी आएंगी तो भारतीय जनता पार्टी हारेगी। तो दोस्तों, यहां पर एक बड़ा सवाल ये खड़ा होता है, कौन सही है, अखिलेश यादव या ओपी राजभर? अखिलेश यादव जहां मायावती जी को बीजेपी की बी टीम बता रहे हैं, वहीं ओपी राजभर कह रहे हैं कि अखिलेश यादव बीजेपी की बी टीम हैं। इस बीच दोस्तों, सबसे सार्थक प्रयास सोनिया जी कर रही हैं। 2024 का चुनाव इतना ज्यादा महत्वपूर्ण है, इतना ज्यादा महत्वपूर्ण है, जिसे माना जा रहा है ये आखिरी ही चुनाव है। और ऐसे समय में जब इंडिया गठबंधन को पूरी ताकत झोंक देनी चाहिए, इंडिया गठबंधन के साथी ही अपने आप में ही लड़ाई लड़ रहे हैं, एक दूसरे से ही लड़ाई लड़ रहे हैं, एक दूसरे के ही पोल खोलने पर लगे हुए हैं। तो जब इंडिया गठबंधन के साथी एक दूसरे के साथ ही लड़ाई लड़ेंगे, एक दूसरे की पोल खोलेंगे, तो जाहिर तौर पर उसका फायदा भारतीय जनता पार्टी को ही मिलेगा। और 2024 चुनाव के बाद पता चल जाएगा कि बीजेपी की असली बी टीम कौन है। 2024 चुनाव में अखिलेश यादव कितनी सीट लेकर आएंगे, मायावती जी कितनी सीट लेकर आएंगी, कांग्रेस कितनी सीट लेकर आएगी, ये तो जनता देख लेगी। उसके बाद तय कर लेगी जनता कि कौन किसको जिता रहा है, कौन किसको हरा रहा है। बहरहाल दोस्तों, मैं तो यही कहूंगा कि सभी को एक साथ आना चाहिए। तो दोस्तों, मैं तो यही कहूंगा, मैं तो इंडिया गठबंधन वालों को यही कहूंगा कि भैया जो गिले शिकवे हैं वो भुला दो और अपने लोगों को टारगेट करना छोड़ दो। टारगेट करना है तो सिर्फ और सिर्फ सत्ताधारी पार्टी को करो। अगर वाकई इंडिया गठबंधन को मजबूत बनाना चाहते हो, वाकई अगर अपने गठबंधन को मजबूत बनाना चाहते हो, वाकई अगर भारतीय जनता पार्टी को सत्ता से बेदखल करना चाहते हो, तो अपने लोगों को टारगेट करना छोड़ दो। और अगर अपने लोगों को टारगेट करोगे तो जाहिर तौर पर नुकसान होगा, इंडिया गठबंधन को ही, विपक्षी दलों को ही नुकसान होगा। तो कम से कम इस समय में इस तरह की बयानबाजी नहीं होनी चाहिए कि कौन किसकी बी टीम है। दोस्तों, इस वीडियो में फिलहाल के लिए बस इतना ही। अब बड़ा सवाल यह है, क्या अखिलेश यादव के ऐसे बयानों से इंडिया गठबंधन मजबूत होगा? इस सवाल को लेकर आप क्या सोचते हैं? अपनी प्रतिक्रिया आप लोग जरूर दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।